Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Questioned documents के सेवेंटी फिफ्थ पार्ट पर, जहां पर हम समझने वाले हैं Printed डॉक्यूमेंट के एग्जामिनेशन के बारे में। इससे पहले Printed document, printer, printing process, इसके बारे में ऑलरेडी हम बहुत ही डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, तो उसके लिए आप लोग प्रीवियस वीडियोस देख लीजिएगा। और आज के इस video में हम Printed डॉक्यूमेंट जितने भी होते हैं या फिर जो भी Printed मटेरियल होता है, ज़रूरी नहीं है कि वो डॉक्यूमेंट ही हो, कोई भी मटेरियल हो, तो उस पे जब हम एग्जामिनेशन करते हैं तो वो किस तरह से करते हैं, क्या-क्या मेथड्स होते हैं, ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि जो आपके डॉक्यूमेंट का एग्जामिनेशन होता है, और यहाँ पर हम बात करें Printed डॉक्यूमेंट की, तो जितना भी अभी तक हम आपके डॉक्यूमेंट्स में जो हैंड राइटिंग में पढ़ा था, जो टाइप राइटिंग में पढ़ा था, जो फोटोकॉपी में पढ़ा था, तो जो बेसिक चीज़ें थी वहाँ पर एग्जामिनेशन करने की, वही चीज़ें यहाँ पर भी रहने वाली हैं, बस थोड़े बहुत से यहाँ पर मॉडिफिकेशन होंगे। ठीक है, तो एक जो चीज़ है कि जो आपका पेपर रहता है, यानी कि जो भी Printed मटेरियल है उसके टेक्सचर का एग्जामिनेशन करना, ये आपका ज़रूरी होता है ताकि आप ये कंपेयर कर पाएँ जो आपका स्टैंडर्ड और जो क्वेश्चन सैम्पल है उसमें जो पेपर यूज़ हुआ है वो आपका सेम है या डिफरेंट है। तो इसीलिए पेपर का टेक्सचर, पेपर की जो थिकनेस होती है और इसके साथ साथ में जो पेपर की क्वालिटी है, पेपर पे जो फाइबर्स अवेलेबल हैं उसका जो केमिकल कॉम्पोजिशन है, तो ये सारी चीज़ों का भी आपको एग्जामिनेशन करना होता है। इसके अलावा जो आपके डॉक्यूमेंट पर अब जो मटेरियल प्रिंट है, प्रिंट होने का मतलब है कि कोई भी इमेज हो सकती है, कोई लेटर हो सकते हैं, कोई भी चीज़ें हो सकती हैं, तो उसमें अगर कोई अल्फ़ाबेट्स, कुछ लेटर्स अवेलेबल हैं तो उनका फॉन्ट साइज़ क्या है, उसमें कौन सा फॉन्ट यूज़ करा गया है, यानी कि उनका, अ, जो डिज़ाइन है, जो उनका शेप है वो किस तरह का है, उनको किस अलाइनमेंट में आपका फॉर्मेट किया गया है, जो भी आपका टेक्स्ट लिखा हुआ है वो किस अलाइनमेंट में है। अलाइनमेंट का मतलब होता है कि ये आपका पेज है, अब इस पे अगर सारे के सारे लेटर्स आपके इस लाइन के तरफ से, यानी कि यहाँ से इस तरह से लिखे हुए हैं, तो ये आपका हो जाता है लेफ्ट अलाइनमेंट। अब यहीं पर अगर आपके जो लेटर्स हैं वो कुछ इस तरह से लिखे हुए हैं तो ये हो जाता है आपका राइट अलाइनमेंट। और यहीं पर अगर आपका कुछ इस तरह से है, सेंटर से है, ना राइट से है ना लेफ्ट से है, तो वो आपका हो जाता है सेंटर अलाइनमेंट। तो ये अलाइनमेंट भी आपको चेक करने होते हैं। इससे होता क्या है, इससे बेसिकली जो इंडिविजुअल के टाइप करने का तरीका होता है, इंडिविजुअल के किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करने का तरीका होता है, वो आपको समझ में आता है, ठीक है। तो ये चीज़ एक तरह से इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन करने के लिए भी यूज़फुल होती है। एग्जैक्टली हम नहीं कर सकते हैं, बट हाँ ये सारी चीज़ें आपको एक आइडिया दे सकती हैं कि पॉसिबिलिटी है कि अगर मैक्सिमम डॉक्यूमेंट आपको लेफ्ट अलाइनमेंट या एक ही जैसे अलाइनमेंट के मिले हैं तो उस इंडिविजुअल की हैबिट है कि वो उसी तरह से लिखता है, ठीक है। तो इस तरह से आप काफ़ी हद तक उस इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई करने तक पहुँच सकते हैं। उसके अलावा जो इमेजेस यूज़ हो रही हैं उस डॉक्यूमेंट में, तो उससे भी आप सेम वही पैटर्न को फाइंड कर सकते हैं कि कौन से पैटर्न की इमेजेस जनरली वो इंडिविजुअल यूज़ करता है, किस तरह का कलर का वेरिएशन वो यूज़ करता है, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। तो ये जो आपकी मैं बता रही हूँ ये एक तरह से आपका फोरेंसिक सिग्निफिकेंस वाला भी पार्ट बन जाता है कि हम किसी भी डॉक्यूमेंट का एग्जामिनेशन करते हुए इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। और इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, तो वो ये चीज़ें हैं कि इमेज का पैटर्न को चेक करके कि किस तरह के वो इमेजेस यूज़ कर रहा है, किस तरह की उसकी मेंटालिटी है, किस तरह के वो लेटर्स बना रहा है, किस तरह का वो अलाइनमेंट यूज़ कर रहा है, कौन सा उसका कॉमन फॉन्ट साइज़ है या फॉन्ट है जो कि वो यूज़ करता है। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी हद तक इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन के पर्पज़ से यूज़ हो जाती हैं, ठीक है। अब इसके अलावा जो भी Printed material है उसमें कलर कौन-कौन से यूज़ हो रहे हैं, इससे आप पर्टिकुलर प्रिंटर को फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि आपके अलग-अलग कंपनी के प्रिंटर्स होते हैं, अलग-अलग कंपनी के साथ-साथ अलग-अलग प्रिंटिंग प्रोसेस के प्रिंटर्स होते हैं। सब कुछ ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, प्रिंटिंग प्रोसेस भी कर चुके हैं और टाइप्स जो होते हैं प्रिंटर के उनको भी हम कवर कर चुके हैं। तो अब यहाँ पर होता क्या है कि जो अलग-अलग तरह के प्रिंटर्स होते हैं तो उसमें जो आपके कलर्स होते हैं उनकी इंटेंसिटी आपको डिफरेंट नज़र आएगी। तो वो जो अलग-अलग, जब आप बहुत ही क्लोज एग्जामिनेशन करते हैं किसी भी इमेज में जो भी कलर्स अवेलेबल हैं या फिर किसी भी टेक्स्ट में जो कलर अवेलेबल है, तो उसका जब बहुत क्लोज एग्जामिनेशन किया जाता है तो उससे आपको ये पता चलता है कि कौन से पर्टिकुलर टाइप के प्रिंटर में इस तरह का कलर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये एक तरह से इंडिविजुअल फीचर हो जाता है एक पर्टिकुलर प्रिंटर का या फिर एक टाइप के प्रिंटर का। फिर उस टाइप के अंदर आपको फर्दर एग्जामिनेशन करना होता है बाकी के, जिससे आप ये फाइंड आउट कर पाए कि पर्टिकुलर इंडिविजुअल वो कौन सा प्रिंटर है। तो उसके लिए आपको जो भी डिफेक्ट मार्क्स होते हैं उस मशीन के, उस प्रिंटर के, वो आपको चेक करने होते हैं, ठीक है। इसके अलावा जब आप किसी भी डॉक्यूमेंट को एग्जामिन कर रहे होते हैं तो जो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट या फिर जो मटेरियल है उसकी कंडीशन कैसी है। कंडीशन का मतलब है वो बहुत ड्राई हो सकता है, बहुत वेट हो सकता है, टॉर्न हो सकता है, चार्ड हो सकता है, डैमेज्ड हो सकता है। तो ये अलग-अलग कंडीशंस होती हैं। अब ये टॉर्न का क्या मतलब है, चारिंग क्या होती है, ये सब ऑलरेडी हम बहुत पहले ही डिस्कस कर चुके हैं Questioned documents वाली सीरीज़ में। तो अगर अभी तक आपको नहीं पता है तो उसके लिए आप प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। डायरेक्टली आप सर्च करेंगे torn documents by Savvy Forensics तो आपको मिल जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पर जो कंडीशन होती है वो आपको ये बताती है कि जो डॉक्यूमेंट है वो किस कंडीशन में था, यानी कि अगर बहुत मॉइस्चर आपके पेपर में अवेलेबल है तो उससे ये आपको अंदाज़ा लग सकता है कि जो डॉक्यूमेंट था वो मे बी किसी वेट कंडीशन में अवेलेबल होगा, जिस भी एटमॉस्फेयर में होगा वहाँ पर बहुत ज़्यादा मॉइस्चर वाली कंडीशन होगी, या फिर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो उस कंडीशन में आप ये पता लगा सकते हैं कि जो भी वहाँ का इन्वायरमेंट होगा वो बहुत ड्राई होगा, या फिर ये हो सकता है कि वो हीट के पास कहीं पर हो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा ड्राइनेस उसमें आ गई है, और अगर वेट है तो पॉसिबिलिटी होती है कि उस डॉक्यूमेंट के ऊपर कुछ वाटर वगैरह गिर गया हो या कोई भी दूसरा लिक्विड सब्सटेंस गिर गया हो। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। अब अगर वाटर के अलावा कोई दूसरा लिक्विड सब्सटेंस या कोई भी, अ, लिक्विड सब्सटेंस या कोई भी तरह का दूसरा मटेरियल भी अगर उस पेपर पे अवेलेबल है तो आपको उसका भी एग्जामिनेशन करना होता है कि उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट पर क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, कि कौन सा मटेरियल उस पर अवेलेबल है। पॉसिबिलिटी हो सकती है कि उस पर आपको ब्लड मिल जाए, मे बी उस पर आपको कोई भी दूसरे तरह का Traceevidence मिल जाए। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी, अ, जो बायोलॉजिकल फ्लूइड्स होते हैं उसमें से कुछ भी मिल सकता है, या फिर जो आपके फिंगरप्रिंट्स होते हैं वो भी आपको मिल सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि जो आपके, अ, डस्ट है वो मिल सकती है, हेयर्स, हेयर जो रहते हैं तो वो भी आपको उस पर मिल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जो आपको डॉक्यूमेंट पर चेक करनी होती है कि कोई भी फॉरेन पार्टिकल उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट पर अवेलेबल है या नहीं है। अब उसके बाद में अगर अवेलेबल होता है then वो सारे सैम्पल्स का फर्दर एग्जामिनेशन किया जाता है। तो अब यहाँ पर ये कुछ आपके बेसिक से हो गए कि जो आपको Traceevidences मिलेंगे उनको आपको उनके सारे एग्जामिनेशन करने होंगे। तो कोई भी डॉक्यूमेंट का एग्जामिनेशन स्टार्ट करने से पहले आपको जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट आए हैं उनका पहले आपको ऊपर ऊपर का एग्जामिनेशन करना पड़ता है कि उस पर कोई भी दूसरा फॉरेन पार्टिकल, कोई भी दूसरा फॉरेन मटेरियल अवेलेबल है या नहीं अवेलेबल है। अगर होता है then आपको उसका चेक करना होता है। अब इसके साथ साथ में जब आप टेक्सचर को कंपेयर करते हैं किसी भी डॉक्यूमेंट का, किसी भी पेपर का, तो यहाँ पर जो Printed material होता है, तो जब मैंने आपको पेपर के एग्जामिनेशन में बताया था कि आपको ऐश टेस्टिंग करनी होती है। ऐश टेस्टिंग का मतलब होता है कि आपको थोड़े से पेपर के पार्टिकल को बर्न करना होता है। एक इक्वल अमाउंट आप लेते हैं स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चन सैंपल का, और फिर जो उसमें ऐश निकल के आती है तो उस ऐश का आपको वेट करना होता है कि उसका वेट कितना है। तो इस तरह से आप जो स्टैंडर्ड और क्वेश्चन सैम्पल्स होते हैं Printed डॉक्यूमेंट को, उसको आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एक तरह का आपका पेपर का एग्जामिनेशन अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे। आगे मूव करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो प्रिंटिंग की क्वालिटी है, यानी कि जो रेजोल्यूशन है Printed लेटर्स का, जिसको हम प्रिंटिंग क्वालिटी बोल सकते हैं, तो ये भी आपको पता करना होता है। तो इससे आपको एक तो रेजोल्यूशन से ये पता चल जाता है कि जो भी प्रिंटर है वो कौन से टाइप का प्रिंटर हो सकता है, और दूसरी चीज़ उस पर्टिकुलर प्रिंटर में कौन सी प्रिंटिंग प्रोसेस का यूज़ हुआ है। अब प्रिंटिंग प्रोसेस कैसे आपको पता चलेगी, तो वो ऑलरेडी हमने प्रीवियस वीडियो में बहुत डिटेल में डिस्कस किया था कि अलग आपके अलग-अलग तरह के जो प्रिंटिंग प्रोसेस है, जैसे कि आपका डॉट मैट्रिक्स वाला प्रिंटर हो गया, या फिर जो आपके प्रिंटिंग प्रोसेस की बात करें तो आपकी ऑफसेट प्रिंटिंग हो गई, लिथोग्राफी प्रिंटिंग हो गई, ग्रेव्योर प्रिंटिंग हो गई। तो अब इसमें से आपको कैसे पता चलेगा कि वो पर्टिकुलर कौन सा प्रिंटिंग प्रोसेस उसमें यूज़ हुई है, तो उसके लिए वही सारी डिटेल्स है जो हमने प्रिंटिंग प्रोसेस में डिस्कस करनी थी, वही सारी चीज़ों का आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन करना होता है, ठीक है। अब रेजोल्यूशन जितना अच्छा होगा तो इसका मतलब प्रिंटर उतनी अच्छी क्वालिटी का है, तो उससे आप ये चीज़ पता कर सकते हैं कि कौन से तरह का प्रिंटर वहाँ पर यूज़ हुआ है। उसके अलावा uniformity and smoothness of printed characters, यानी कि जो भी कैरेक्टर्स यानी कि जो भी लेटर्स बने हुए हैं उन लेटर्स में कितनी ज़्यादा यूनिफॉर्मिटी है, उनकी प्रिंटिंग की जो स्मूथनेस है वो कितनी क्लैरिटी के साथ में है, ये सारी चीज़ें भी आपको जब आप मैग्नीफाई करके देखते हैं माइक्रोस्कोप वगैरह का यूज़ करते हुए, तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत क्लैरिटी के साथ में नज़र आती हैं और इससे आप स्टैंडर्ड और क्वेश्चन सैम्पल को कंपेयर करके बहुत आराम से पता लगा सकते हैं। दूसरी चीज़, जब आपके पास कोई भी Printed डॉक्यूमेंट होता है तो उसमें जो इंक अवेलेबल होती है उसकी थिकनेस भी आपको चेक करनी चाहिए। उससे भी आपको ये पता चलता है कि कौन सी पर्टिकुलर प्रिंटिंग प्रोसेस उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने में यूज़ हुई है। उसके अलावा जो आपका वेरिएशन होता है स्टाइल और अलाइनमेंट, बेसिकली अलाइनमेंट की बात ऑलरेडी हो चुकी है, तो स्टाइल का मतलब है कि जो उसमें फॉन्ट आपका यूज़ हो रहा है, यानी कि जो उसमें स्टाइल्स यूज़ हो रही हैं। उसके बाद में कुछ एडिशनल आप पंक्चुएशन मार्क्स यूज़ करते हैं, कुछ उसमें एडिशनल आप डिज़ाइनिंग करते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपकी स्टाइल में आ जाती हैं। तो ये जो चीज़ होती है पर्टिकुलर एक इंडिविजुअल की कई बार हो जाती है कि उसका सोचने समझने का तरीका क्या है, किस तरह से वो चीज़ों को अरेंज करता है, तो ये भी आपका पर्टिकुलर इंडिविजुअल का जो एक आइडेंटिफाइंग फीचर होता है वो कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जब आप प्रिंटिंग करते हैं तो प्रिंटिंग के टाइम पर या मे बी जो प्रिंटर है उसमें कुछ मैकेनिकल डिफेक्ट है, कुछ डिफॉर्मिटीज़ हो गई हैं रेगुलर यूज़ की वजह से, उसकी वजह से आपका जो पेपर होता है उस पर कुछ एबनॉर्मल मार्क्स नज़र आते हैं।
वो मार्क्स आपके बताते हैं कि वो पर्टिकुलर जो डॉक्यूमेंट का प्रिंटिंग हुई है वो पर्टिकुलरली इसी प्रिंटर से हुई है। अब ये ऐसा तो नहीं है कि आपको अचानक से पता चल जाएगा कि ये है तो यही प्रिंटर हुआ होगा, तो ऐसा नहीं होता है। ये पता करने के लिए आपको पूरा प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करनी होती है। जहाँ पर भी आपको डॉक्यूमेंट मिला होता है उससे जो भी लिंक लग रहा होता है, फिर उससे आपको जो जो लग रहा होता है कि इस इस जगह के इस इस एरिया के प्रिंटर हो सकते हैं, फिर आपको वहाँ से सैंपल निकाल के देन आपको चेक करना होता है। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरी प्रोसेस चलती है। अब यहाँ पर जो मैल फंक्शनिंग होती है प्रिंटर्स की या फिर कुछ डिफॉर्मिटीज़ हो जाती हैं, इनकी वजह से ये पर्टिकुलर जो एबनॉर्मल मार्क्स बन जाते हैं आपके पेपर के ऊपर, ये उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट के इंडिविजुअलाइज्ड कैरेक्टरिस्टिक फीचर हो जाते हैं। अब यहाँ तक तो हो गई आपके प्रिंटिंग की बात। बाकी जो मैंने बताया कि कुछ बेसिक्स होते हैं, बेसिक्स का मतलब कि कोई भी इंडिविजुअल कौन-कौन से वर्ड्स को यूज़ कर रहा है कोई भी सेंटेंस को फ्रेम करने में, सेंटेंस को फ्रेम करने का उसका कंस्ट्रक्शन कैसा है, जनरली वो किस तरह के सेंटेंसेस को फ्रेम करता है, एक्टिव सेंटेंसेस बनाता है, पैसिव सेंटेंसेस बनाता है, कौन सा टेंस यूज़ करता है जनरली अगर हम बात करें तो ये सारी चीज़ें आपको जो भी कॉन्टेक्स्ट लिखा होता है उसको पढ़ने के बाद में समझ में आता है। बाकी हेडिंग्स को किस तरह से वो अरेंज करता है, बाकी जो बॉडी होती है उस डॉक्यूमेंट की उसमें जो भी कॉन्टेक्स्ट लिखा होता है उसको वो किस तरह से अरेंज करता है, कौन-कौन से उसमें वो डिज़ाइनिंग करता है, कौन-कौन से फॉन्ट्स यूज़ करता है, उनमें जो कंक्लूजन बनता है उसको अरेंज करने का क्या तरीका होता है। बाकी ये तो कुछ आपके बेसिक्स हो गए। उसके अलावा जो लेटर्स बन रहे हैं उनके बीच में स्पेसिंग कितनी है या फिर जो वर्ड्स बन रहे हैं उनके बीच में कितनी स्पेसिंग है, ये भी आपके Printed डॉक्यूमेंट में आपको चेक करना होता है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे कुछ लिखा है तो यहाँ पर जो letter to letter and word to word spacing होती है, वर्ड टू वर्ड का मतलब हो गया कि एक वर्ड से दूसरे वर्ड तक जाने के लिए जो आपके बीच में स्पेसिंग ये बन रही है, और लेटर टू लेटर का मतलब जो आपकी ये बीच में स्पेसिंग रहती है दो लेटर दो लेटर्स के बीच में, तो वो आपकी लेटर टू लेटर हो गई। बाकी दो वर्ड्स के बीच में है तो वो आपकी वर्ड टू वर्ड हो गई। अब इसमें भी क्या होता है कि एक तो आपको रफली ऊपर ऊपर से चेक करना पड़ता है कि जो भी आपके फॉन्ट साइज़ है वो कौन सा है, लेकिन कई बार क्या रहता है कि काफ़ी सारे जो फॉन्ट होते हैं वो देखने में एक ही जैसे लगते हैं, तो उससे आपको उतना ज़्यादा क्लैरिटी नहीं मिल पाती है। तो उसको कैसे आप फाइंड आउट करेंगे, तो उसको चेक करने के लिए जो भी आपके पास स्टैंडर्ड और क्वेश्चन सैम्पल होते हैं उसमें जो जो भी लेटर्स बन रहे हैं उसमें जो लूप है उसकी विड्थ और जो हाइट होती है ये आपको मेज़र करना है। जैसे कि यहाँ पर ओ बन रहा है तो यहाँ पर भी हाइट और विड्थ, फिर जो आपके और डॉट्स बनते हैं वो किस तरह से बन रहे हैं। इसमें जैसे एस बना हुआ है तो इसमें मेज़रमेंट्स आपको लेनी पड़ेंगी, कुछ आप इस तरह से ले सकते हैं। ये आपके अलग-अलग पैटर्न्स होते हैं, आपके जो भी लेटर्स बन रहे होते हैं उनके आपके मेज़रमेंट्स को लेने के। तो इससे जो अलग-अलग तरह के आपके उसमें कह सकते हैं कि जो लेटर्स में जो अलग-अलग तरह के फॉन्ट यूज़ हो रहे होते हैं वो आपको पता चलते हैं। उसके साथ-साथ में जब आप किसी भी Printed डॉक्यूमेंट को मैग्नीफाई करके देखते हैं तो उससे आपको नज़र आता है कि जो एक पर्टिकुलर वर्ड है वो काफ़ी ज़्यादा बोल्डनेस के साथ में लिखा होता है, यानी कि बहुत थिकनेस होती है उनके कंटूर्स में, उनके एजेस में। तो अब यहाँ पर वो जो कंटूर में जो आपको थिकनेस नज़र आ रही होती है तो वो भी आपको मेज़र करनी होती है कि कितनी थिकनेस बन रही है, और वो आप तब मेज़र कर पाएंगे जब स्टैंडर्ड और Questioned दोनों ही सैंपल को एक ही मैग्नीफाइंग जो मैग्नीफिकेशन आपने जितने भी यूज़ करी हुई है सेम उस पर यूज़ करेंगे। तो उससे जब आप किसी भी पर्टिकुलर लेटर को देखेंगे तो उसकी जो थिकनेस होती है उसको आप मेज़र करेंगे तो अगर डिफरेंट आ रही है तो इसका मतलब है कि अलग-अलग फॉन्ट है वो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको एग्जामिन करनी पड़ती है, तो बहुत क्लोज एग्जामिनेशन करना होता है, ये नहीं कि आपने ऊपर ऊपर से कर लिया। तो इतना हो गया। आगे मूव करते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो भी लेटर्स प्रिंट होके आते हैं तो उसमें कुछ कंट्रास्ट यानी कि जो एजेस होते हैं वहाँ पर कुछ कंट्रास्ट, रफनेस या फिर स्पर मार्क्स देखने को मिलते हैं। तो ये भी आपको चेक करना होता है। बेसिकली जो लेटर्स होते हैं उसके जो एजेस होते हैं, कई बार वहाँ पर बहुत ज़्यादा शार्पनेस नज़र आती है, कई बार आपको स्मजिंग देखने को मिलती है, कई बार वहाँ पर वेवीनेस देखने को मिलती है जो लेटर्स के एज होते हैं वहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें भी आपको चेक करनी पड़ती हैं। ये सारा कैसे पता चलेगा? जब आप वही चीज़ें कि माइक्रोस्कोप से उसको मैग्नीफाई करके देखेंगे तो आपको ये नज़र आ जाएगा। रफनेस की बात करें तो जनरली जो लेटर्स के एंडिंग मतलब जो एजेस बनते हैं, जो कंटूर्स बनते हैं, यानी कि जो आउटलाइन होती है वो काफ़ी रफ रहती है। अब ये रफ होती है तो अनइवन, इसको कह सकते हैं कि अनइवन होती है। तो ये चीज़ कैसे पता चलेगी कि जब आप इसको हाई मैग्नीफिकेशन पर चेक करते हैं तो उनके जो एजेस होते हैं यानी कि जो उनके कंटूर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिग्रेडेड नज़र आते हैं। तो ये भी आपको कंपेयर करना होता है कि डिग्रेडेशन कितने डिग्री तक का है, तो इससे आप किसी भी क्वेश्चन और स्टैंडर्ड सैंपल को कंपेयर कर सकते हैं। बाकी जो स्पर मार्क्स होते हैं इसको हम ट्रेमरस प्रिंटिंग भी कहते हैं। तो ये जनरली आपके जो इंकजेट Printed documents होते हैं इसी में देखने को मिलता है, क्योंकि इंकजेट में क्या होता है कि जो भी आपके, अ, कह सकते हैं कि जो, अ, लेटर्स बनते हैं तो उसमें होता है जो इंक का ट्रांसफ़र होता है वो स्प्रे के थ्रू होता है, जिससे बहुत छोटे-छोटे से ड्रॉपलेट्स जाती हैं। अब उससे होता क्या है कि कई बार जो ड्रॉपलेट्स वो होती हैं वो अपने एरिया से स्प्रे होने की वजह से थोड़ा सा बाहर बाहर निकल आती हैं, तो उसकी वजह से कुछ ट्रेमरस प्रिंटिंग हो जाती है जिसको कि हम बोलते हैं स्पर मार्क, ठीक है।
इतना तो हो गया। अब आगे मूव करते हैं। अब यहाँ पर जो आपके Printed डॉक्यूमेंट होते हैं उनका आप रिलेटिव डेटिंग भी कर सकते हैं। अब इसमें रिलेटिव डेटिंग करेंगे कैसे? डेटिंग का मतलब होता है कि एज का फाइंड आउट करना। तो एज का एग्जामिनेशन एग्जैक्ट आप नहीं कर सकते हैं, बट हाँ थोड़ा बहुत आप आइडिया लगा सकते हैं। जैसे कि बहुत सारे, अ, जब डॉक्यूमेंट्स एक ही टाइम पर प्रिंट होते हैं तो फिर उससे आपको ये पता चल सकता है कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स एक ही टाइम पर प्रिंट हुए हैं, यानी कि कौन से कब, मतलब किस टाइम के ये Printed होंगे। बाकी कई बार क्या होता है कि जो आपके डॉक्यूमेंट होते हैं उस पर डेट पड़ी होती है, तो उससे आप पता लगा सकते हैं। तो ये कुछ छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जिससे आप फाइंड आउट कर सकते हैं। बट अगर हम कहें कि एग्जैक्ट हम पता कर लेंगे तो एग्जैक्ट आप फाइंड आउट नहीं कर पाते, क्योंकि एज का डिटर्मिनेशन किसी भी डॉक्यूमेंट का करना ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टास्क हम कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, कोई भी Printed डॉक्यूमेंट आपके पास है, तो अब आप लोग ये सोचते होंगे कि उसमें तो कोई ऑल्टरेशन हो नहीं सकता, बट ऐसा नहीं है। क्योंकि मान लीजिए कि मैंने एक ड्राफ्ट तैयार किया, इसमें मैंने कुछ इतनी लाइंस लिखी हुई थी, अब इसमें कुछ ऐसा ये कॉन्फिडेंशियल था, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट था, मैंने इसको सेव करके कहीं पर रखा, लेकिन कोई दूसरा इंडिविजुअल था जो कि चाहता था कि ये ड्राफ्ट जो मैंने बनाया है ये ख़राब हो जाए, तो उसने किया क्या कि इन तीन लाइंस में से जो ये लास्ट वाली लाइन थी इसको इस एंटर मार के नीचे कर दिया और यहाँ पर अपनी उसने कुछ नई लाइंस ऐड ऑन कर दी, और वो कुछ इस तरह से करी कि जो डॉक्यूमेंट का फॉर्मेट था वो थोड़ा सा गलत हो गया। तो अब मैंने क्या किया, मैंने ध्यान नहीं दिया, मैंने इसको एज इट इज़ ऐसे ही प्रिंट करके निकाल दिया। लेकिन जब बाद में मैंने जिसको देना था उसको जब मैंने दिया तो उसने जब रीड किया तो उसने देखा कि ये कुछ गलत है, फिर उसने मुझसे कंप्लेन करी। तो अब उससे हुआ कि जब मैंने उसको फिर से रीड किया तो मैंने देखा कि ये तो एडिशनल लाइन है जो कि मैंने लिखी नहीं थी। तो इसी तरह से जो पैराग्राफ्स होते हैं उसमें जब आप बीच में कुछ चीज़ों को इंसर्ट कर देते हैं, वो ज़रूरी नहीं है कि कोई आप खुद ही से करें, आप कर भी सकते हैं खुद से। बाकी जनरली जो फोर्जरी वाले केसेस होते हैं जहाँ पर कुछ लोग कॉपी कर लेते हैं कंटेंट को, उसमें कुछ ऐड ऑन कर देते हैं ताकि आपको डिफेम कराया जा सके, तो उस कंडीशन में जो एडिशनल लाइंस का ऐड ऑन किया जाता है, तो पैराग्राफ्स में जब ये चीज़ें होती हैं तो ये आपकी ऑल्टरेशन कहलाती है। तो इसको भी आप Printed डॉक्यूमेंट पर एग्जामिन कर सकते हैं। कैसे करेंगे? वही चीज़ है कि आप पूरे डॉक्यूमेंट को रीड करेंगे, रीड करने के बाद में जो भी उसका कॉन्टेक्स्ट होता है उसको कंपेयर करेंगे। वही चीज़ें है कि चॉइस ऑफ वर्ड्स, लेटर्स और किस किस तरह से कंस्ट्रक्शन क्या है सेंटेंसेस का, ये सब कुछ आप एग्जामिन करेंगे एंड then आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि ये पर्टिकुलरली जो भी एडिशनल चेंजेस करे गए हैं ये जिसने डॉक्यूमेंट, जिसने भी ड्राफ्ट तैयार किया है उसने किया है या किसी दूसरे ने किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आप ऑल्ट्रेशन का भी एग्जामिनेशन आप इसमें कर सकते हैं।
बाकी यहाँ पर जो प्रिंटर का मेक होता है, मॉडल होता है और कई बार जो सीरियल नंबर होता है किसी प्रिंटर का, उसको भी आप यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हो Printed डॉक्यूमेंट का एग्जामिनेशन करके। वही सारी चीज़ें हैं कि जब डॉक्यूमेंट आपको मिलेगा तो डॉक्यूमेंट में जो पेपर का टेक्सचर है वो अलग-अलग तरह के कंप्यूटर्स में, प्रिंटर्स में अलग-अलग तरह के डॉक्यूमेंट्स लोग यूज़ करते हैं। कुछ अच्छी थिकनेस का यूज़ करते हैं, कुछ लोग कम थिकनेस का यूज़ करते हैं, तो वो डिपेंड करता है, ठीक है। उसी तरह से जो उसमें प्रिंटिंग की क्वालिटी होती है, कौन सा प्रिंटिंग प्रोसेस होती है, तो ये सारी चीज़ों से आप प्रिंटर का मेक, मॉडल और कई बार सीरियल नंबर भी फाइंड आउट कर सकते हैं। उसके अलावा जो अगर दो डॉक्यूमेंट को प्रिंट आउट किया गया है तो वो दोनों डॉक्यूमेंट एक ही प्रिंटर से हुए हैं या नहीं हुए हैं, ये भी आप बहुत आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? जो अभी तक हम स्टार्टिंग से लेकर अब तक पढ़ रहे हैं उसी को आपको चेक करना है। तो वही चीज़ है कि कंपैरिजन आप दो डॉक्यूमेंट्स में कर सकते हैं कि दोनों ही डॉक्यूमेंट्स एक ही प्रिंटर से प्रिंट आउट लिए गए हैं या नहीं लिए गए हैं। तो ये सारे कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे Printed डॉक्यूमेंट के बारे में। और अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर हम प्रेजेंट टाइम की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में तीन तरह के प्रिंटर्स का यूज़ सबसे ज़्यादा होता है और वो है आपके इंकजेट, लेज़र और डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो इन तीनों में डिफ्रेंशिएशन पता होना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि इसमें अगर हम प्रिंट क्वालिटी की बात करें तो प्रिंट क्वालिटी इंकजेट में कंपैरेटिवली लो होती है, लेज़र में हाई होती है, डॉट मैट्रिक्स में मॉडरेट होती है। अपीयरेंस की बात करें कि जो लेटर्स होते हैं उनकी अपीयरेंस किस तरह की रहती है, तो इंकजेट प्रिंटर में जो अपीयरेंस होती है उसमें कुछ स्पर मार्क्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि उसमें सैटेलाइट्स ऑफ इंक ड्रॉप्स होती हैं, जिसकी वजह से कुछ ड्रॉप्स जो होती हैं अपने नॉर्मल एरिया से निकलकर बाहर भी चली जाती हैं, ठीक है। तो इसी की वजह से इसकी जो क्वालिटी होती है वो थोड़ी सी लो हो जाती है। लेज़र प्रिंटर की बात करें तो इसकी अपीयरेंस ग्लॉसी होती है एंड डॉट मैट्रिक्स में क्लस्टर ऑफ डॉट्स अवेलेबल होता है। अगर आपको सी बनाना है तो वो जो सी होगा वो कुछ इस तरह से बहुत क्लोज बहुत सारे डॉट्स अवेलेबल होंगे, तो उससे आपका वो पर्टिकुलर लेटर बनेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें कंटूर्स, कंटूर्स यानी कि जो एजेस होते हैं तो इंकजेट में बहुत रफ होते हैं और बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स देखने को मिलते हैं, लेकिन लेज़र प्रिंटर में बहुत ही क्लियर होते हैं और डॉट मैट्रिक्स में थोड़ा सा मॉडरेट रहते हैं, ठीक है। इसके बाद में एज रफनेस की बात करें तो ये अनइवन और बहुत रफ होती है। लेज़र प्रिंटर बहुत ही ज़्यादा शार्प एंड रिफाइंड होती है। डॉट मैट्रिक्स भी थोड़ा सा आपका रफ रहती है। इंक की यूनिफॉर्मिटी की बात करें तो इंक इंकजेट प्रिंटर में ये बहुत इनकंसिस्टेंट होती है और स्पॉटिंग भी इसमें देखने को मिलती है लेज़र प्रिंटर की बात करें तो ये बहुत कंसिस्टेंट और यूनिफॉर्म होती है, और डॉट मैट्रिक्स की बात करें तो ये मोस्टली कंसिस्टेंट रहती है, ठीक है। तो ये तीनों को ही कंपेयर करके अगर हम ये देखें कि सबसे अच्छी क्वालिटी किसकी है, तो सबसे अच्छी क्वालिटी आपकी लेज़र प्रिंटर की होती है, इन तीनों में अगर हम कंपेयर कर रहे हैं उस कंडीशन में, ठीक है। तो ये सारे कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इनको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। जितना भी तरह का आपका एग्जामिनेशन हम Printed documents में कर सकते हैं वो सब कुछ मैंने यहाँ पर बता दिया है। और इसके अलावा जो आपके बेसिक फीचर्स होते हैं, जो आपके हर तरह के लेटर्स को एग्जामिन करने के लिए यूज़ करे जाते हैं, तो वो तो आपको करना ही होता है। उसके अलावा एक चीज़ और हाँ यहाँ पर रह गई कि जब आप Printed documents का एग्जामिनेशन करते हैं तो यहाँ पर आपको इंक की क्वालिटी, इंक का कॉम्पोजिशन, ये भी आपको चेक करना होता है। तो ये भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका एग्जामिनेशन होता है। तो ये आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी डॉक्यूमेंट को स्टैंडर्ड और क्वेश्चन को कंपेयर करने के लिए। तो इंक का केमिकल एग्जामिनेशन और इंक की जो क्वालिटी है उसको भी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कलर तो आपको चेक करना ही है, कलर में कौन-कौन सा वेरिएशन है तो उससे तो बहुत ज़्यादा आपको चीज़ें पता चलती ही हैं, लेकिन आपको केमिकल कॉम्पोजिशन भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर जितना भी इंपॉर्टेंट था Printed डॉक्यूमेंट के एग्जामिनेशन से रिलेटेड वो हमने डिस्कस कर लिया है। इसके बाद में इसका हम बात करेंगे फोरेंसिक सिग्निफिकेंस की, और Printed डॉक्यूमेंट आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इसकी पीडीएफ के लिए आप हमें हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी फेसबुक और इंस्टा पर ज़रूर से विजिट करिएगा और सबसे इंपॉर्टेंट हमारी वेबसाइट पर ज़रूर से जाइएगा, बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है, जो भी वैकेंसीज आती हैं उसकी भी नोटिफिकेशन आपको वहाँ पर मिल जाती है, तो वहाँ पर ज़रूर से विजिट कर लीजिएगा। और अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.